तो दोस्तों, आपने रिसेंटली अगर क्रेडिट कार्ड यूज़ करना स्टार्ट किया है, लेकिन बिल पेमेंट करने के लिए आप cred App का यूज़ करना चाहते हो, बट आपको पता नहीं है कि क्रेड एप्लीकेशन के अंदर क्रेडिट कार्ड को कैसे ऐड किया जाए, तो ये वीडियो आपके लिए है। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, चाहे आप आईफोन यूज़ कर रहे हो, एंड्रॉइड यूज़ कर रहे हो, आपको सबसे पहले तो आपके फोन के अंदर क्रेड एप्लीकेशन डाउनलोड करके ओपन करके आपको जो भी साइन इन प्रोसीजर है वो कर लेना है। तो दोस्तों, एप्लीकेशन पूरे तरीके से स्टार्ट होने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आप अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। यहाँ पे नीचे क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, तो वो सिलेक्ट करके हमें आगे बढ़ जाना है। अब इस पेज पे अगर आपने पहले कभी क्रेड एप्लीकेशन यूज़ किया होगा और कार्ड ऐड किया होगा तो कार्ड यहाँ पे विजिबल हो जाता है, लेकिन आप फर्स्ट टाइम ही एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो, आपने कभी cred App यूज़ नहीं किया, कार्ड कोई ऐड नहीं किया, तो इस प्ले, इस पेज पे जो है आपको कोई कार्ड विजिबल नहीं होगा। अब कार्ड ऐड करने के लिए ऊपर ऐड कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है, तो उस पर टैप करके आपको कार्ड डिटेल्स यहाँ पे एंटर करने हैं। जैसे कार्ड का नंबर हो गया, कार्ड के ऊपर आपका क्या क्या नाम है वो एंटर करके सिंपली प्रोसीड कर देना है। अब दोस्तों, कार्ड डिटेल्स जैसे ही आप एंटर करते हो तो किस बैंक का क्रेडिट कार्ड है वो आपको ऊपर विजिबल हो जाएगा। मेरे केस में यहाँ पे H D F C bank का क्रेडिट कार्ड है तो ऑटोमेटिकली आ गया है। तो सारी चीज़ें होने के बाद प्रोसीड पे टैप करेंगे। अब यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे एक्सपायरी डेट आपको एंटर करके सिक्योर इंस्टेंटली पे टैप कर देना है। तो यहाँ पे एक्सपायरी डेट मैंने एंटर कर दिया है, सिक्योर इंस्टेंटली पे टैप करेंगे। अब यहाँ पे ये हमें लेके जाएगा पेमेंट पेज के ऊपर। अब ऐसा क्यों? वेरिफिकेशन प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ पे कुछ दो रुपए का चार्ज पे करना पड़ेगा। तो बस वही आपको यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे दिखाया जाएगा। तो यहाँ पे अभी ओटीपी का ऑप्शन मांग रहा है। यहाँ पे कोई पेमेंट का ऑप्शन मुझे नहीं दिखाया गया, लेकिन कुछ कुछ बैंक के केस में यहाँ पे आपको दो रुपए का चार्ज पे करना पड़ेगा वेरिफिकेशन कंप्लीट करने के लिए। तो मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव होगा, ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर कर देना है और सिंपली कंफर्म कर देना है। तो ओटीपी मैंने एंटर कर दिया है, यहाँ पे कंफर्म करेंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है पेमेंट प्रोसेसिंग में दिख रहा है, यानी कि जो चार्जेस है दो रुपये वाला वो कट हो जाएगा। और यहाँ पे हमने successfully credit card credit application के अंदर ऐड कर दिया है। तो अब आपको पेमेंट करना होगा, कुछ आपका पेमेंट बाकी होगा तो पे नाउ पे टैप करके आप अमाउंट एंटर कर सकते हो। अगर पेमेंट आपको बाद में करना होगा तो आप बस ये स्किप कर दीजिए पार्ट। और इस पेज के ऊपर यानी क्रेडिट कार्ड वाले पेज के ऊपर आपको जो आपने कार्ड ऐड किया है वो डिटेल्स चेक करने होंगे। तो आप नीचे जा सकते हो और यहाँ पे आप देख सकते हो जो एच डी एफ सी का कार्ड मैंने ऐड किया, अभी अभी फिलहाल के लिए कोई ड्यू नहीं है, तो आपको इस तरीके से कार्ड यहाँ पे विजिबल हो जाएगा और जो भी अमाउंट ड्यू होगा वो इसी तरीके से यहाँ पे शोकेस किया जाता है। तो बस दोस्तों, यही सिंपल तरीका है जिसकी मदद से आप क्रेड एप्लीकेशन के अंदर क्रेडिट कार्ड ऐड कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा है लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।